पी अखाडी में डाला यहां के हरे ब्रे मैदानों के कारण भालू को देखना आसान होता है जब पहला भालू नज़र आया तब याता की तकान से एरिक की आँख लगी हुई है उसका पहला विशाल ग्रिजी भालू काफी सहज लग रहा है वो आक्रामगधं से शिकार नहीं कर रहा है वो तो ताजी धास चर रहा है ये लोग एंड्रेस के भालू के प्रदेश में पहुँच चुके हैं एंड्रेस और एरिक जागे हुए हैं और कुछी मिनिटों में कैमरा और समान बांग कर वो इस रुमान चेक नई दुनिया में कदम रखने जा रहे हैं तब ही उन्हें विशाल पदचिन मिलते हैं हर चिन एंड्रेस के हाथ से ज्यादा चोड़ा है ये हैं एक विशाल नर भालू के पदचिन है तज्यूर्ब ने एंड्रेस को सिखाया है कि उन्हें सावधानी से जाना चाहिए अगर वो भालू को चौकाएं नहीं तो वो काफी हद तक सुरक्षित हैं भूरे भालू कुछ भी कर सकते हैं लेकिन वो आम तोर पर बिना उक्साय किसी पर हमला नहीं करतें अगे बढ़ने से उन्हें ये देखकर हैरानी होती है कि पास की वादी में अन्य भालू भी हैं एक मादा भालू और उसका दो साल का शावख एंड्रेस ने तुरंत मा को पहचान लिया अगे बढ़ने से पास का शावख एंड्रेस अक्सर भालू की तस्वीरे खीच कर उन्हें अपनी डाइरी में दर्च कर लेते हैं इससे उन्हें इस खेतर में मजूद भालू के बारे में पता चलता है इस मादा भालू की अधभुत विशाल नाक और उससे अलग है और दो साल पहले जब उसकी तस्वीर खीची गई थी अपसे वो बिलकुल नहीं बदली है शीतकाल के बाद वो कुछ दुबली हो गई है लेकिन एंड्रियस को कोई शक नहीं है यही उनकी पुरानी मित्र है अठखेलना करते हुए इं भालू को देखकर एंड्रियस आगे बढ़ जाते हैं वो कठोरा वास्थान में जीने वाले ग्रिजली स्पर्फिल बनाना चाहत है कि आगे इस राह में यही रोमन्चक परभक्षी मिलेगा या कोई और चौका देने वाला जीव उसकी ताख में होगा वो सीधे परवतों के जादू इसाय की ओर बढ़ जाते हैं अलूशियन ग्रीप पानी में डूबे हो परवतों की शिंखला है कुछ पहाड़ों में ज बढ़ परवतों पर चड़ जाते हैं एक खास नजारा उनका इंतजार का रहा है कई ग्रिजलीज के बाल कभी कभी सुनेहरे हो जाते हैं लेकिन टेहे वर्शों में एंड्रियस ने इतने हलके रंग के बालों नहीं रेखे थे ये अस्थाई भी हो सकता है या फिर स्थाई इस शावक के आपकार से लगता है कि ये करीब देड़ साल का होगा हलके सफेद रंग के बालों के बावजूद ये शावक अलबीनो नहीं है इसकी आँखें भूली है गुलाबी नहीं त्वच्चा गहरे रंगती है ये तो बस अदभुत रंग का भालू है मुस पैठियों की गंध पाते ही मां अपने शावक को वहां से ले जाती है कैमरे से दूर पहले दिन की शांदार शुरूआत का लाजवाब अंदर कई भालू दिखाई दिये और ये तो महस शुरूआत है नाव तक लौटने के लिए बहुत देर हो चुकी है इसलिए एंड्रियस और एरिक पहाणों में ही राद बिताते हैं इससे एरिक को अलूशियन पहाणों पर मृत्त करती हुई अनोखी नौदन लाइट्स दिखाई देती हैं ये विचेतर प्रतिक्रिया तब होती है जब बहुत ज्यादा चार्ज वाले अनु धर्तिके चुम्ब की ये चेतर से खिचे चले आते हैं और प्रित्वी के वातावरण में मौजूद गैस से गुजरते हैं वापस टार्डिस पर लौट कर नहा धोकर ये दोनों एक नए दिन की शुरुआत से पहले नाश्ते के लिए बैठते हैं लेकिन वो बहुत देर तक ऐसे आराम से नहीं बैठ पाते एंड्रेयर्स उसकी प्रियमादा भालू नाश्ते के समय वहीं चली आती है और वो अकेली नहीं है उसके साथ उसके तीन शावक भी है पिता और पुतर हडबढा कर अपना कैमरा संभालते हैं वो नजदीक से तस्वीरें खीचने के लिए तैयार हैं सर्दियों का मोटा फर उतर जाने के बाद ये शावक पत्र ले लगने लगे हैं एंड्रेयर्स ने इस मादा को कई बार देखा है वो जानते हैं कि ये मादा एक सतर्क और महनती मा है वाइल लाइफ फिल्मे बनाने के प्रेशे में अखेला पन होता है लेकिन अब एंड्रेयर्स अपनी उत्ते जिना और ग्यान अपने बेटे के साथ बांट सकते हैं एंड्रेयर्स मानते हैं कि ये मारा भालू जान गुज कर उनके नजदीक रहती है शायद इंसानों की मौजूदगी से भावी खतरनाग भालू उसके शावकों से दूर रहें वो एरिक को बताते हैं कि भालू एक दूसरे को और खुद एंड्रेयर्स को देख कर नहीं बटके गंद से पहचानते हैं एंड्रेयर्स को याद है कि एक साल पहले उन्होंने भालू के इस परिवार को पहली बार देखा था उन्हें ये बाद इसलिए याद है क्योंकि उन्होंने चार शावकों वाली मा को पहले कभी नहीं देखा था भुए भालू में अक्सर दो या तीन शावकी होते हैं परिवार लुप तो हो गया था। कुछ महीनों बाद जब ये भालू फिर से मिले तब ये स्पश्ट था कि उन्हें भी एंडियस याद थे। भालू पूरे विश्वास के साथ उनके सामान का निरिक्षन करने लगे। अब तक उनके सिर्फ पीन शावक बचे हैं। ये संभव है कि ये किसी दिशाल नर्भालू का काम है। नन्मिर शावकों को आक्रामक नर्भालूं से पाफी खतरा रहता है। कोई नहीं जानता कि वरयस्क भालू शावकों उपर हमला क्यों करते हैं। शायद उनकी मा को प्रभावित करने के लिए ताके वो किसी और भालू के शावकों की बजाए। उसके जीनस वाले शावकों की मा बनने के लिए तैयार हो जाए। अब ये ज्यादा देर तक भालू के साथ नहीं रह सकते। समुद्री जवार के आने से मैदान का रास्ता लुप्त हो जाता है। यहां जवार दस मीटर उंचे होते हैं। यही अवसर है इस खाई से नाव को बाहर निकालने का। आंड्रियस आपनी बेटे को अपनी प्रीय जगह दिखाना चाहते हैं। फिल्म बनाने की नहीं, बल्खे मचली पकड़ने की। वादाम्त हार्टे तुर, अबर विर शफन दस शूल। यह जगह उपर पहाड उपर है। एक पानी से भरे हुए ज्वाला मुख्य प्रेटर में। इस रास्ते से हर साल सैमन मचलियां गुजरती हैं। ट्राउट जैसी अन्य मचलियां तो पूरे साल गहरे ठंडे पानी का मज़ा उठाती हैं। लेकिन सैमन जैसी प्रवासी मचली अब यहां आने लगी है। कहते हैं कि इनमें सूंगने की घजब की शक्ती होती है। जिससे यह मचलियां उसी जगए को ढूंदे लेती हैं जहां उन्होंने कभी अंडों से जन्म लिया था। अलासका की पोशक जीलें दुनिया के सबसे बहतरी मचली पकड़ने की जगए हैं। इन दोनों को ज्यादा देर तक इंतजार नहीं करना पड़ा। सैमन भी डट कर मकाबला करती हैं। एक भी हार नहीं मानता। पूरे हर्श के साथ वो इस विशाल मचली को निकाल भी लेता है। ये उसे हमेशा याद रहेगी। तुम्हारी पहली सैमन वाह। एंड्रियर्स इन मचलियों की इतादात का फाइदा उठा कर इनके विवहार की तस्वीरें लेते हैं। जब उसके पिता व्यस्त हैं तब एरिक अपनी मचली को छीलने लगता है। उसे नहीं पता कि उस पर किसी की नजर है। ताजा मचली की गंध से किसी और की रुची भी जागुठी है। एरिक से आठ गोना ज्यादा वजन वाला ये विशाल पर भक्षी आगे बढ़ता है। लेकिन ये दुबला दस वर्षी ये बच्चा भी अपना शिकार छोड़ना नहीं चाहता। भागो। भालो भागो। जब भी खत्रा नहसूस हो तब मेरे चिछड़तने से परभक्षी को भगाया जा सकता है। जब तक एंड्रियस पानी से निकलते हैं इस साखत महो चुका होता है। क्या बात है एरिक। एक मिशाल भालो यहां आया। मैं मचली छीली रहा था कि अचानक वो मेरे पिछा अधम का। उसे मेरे मचली चाहिए थी। मुझे उस पर मिर्चे चड़कनी पड़ी। तुम ठीक तो हो। हाँ। यह खतरनाक स्थिती थी। लेकिन न तो एरिक को नफसान पहुँचा और नहीं भालू को। अपने द्रोस्तों को सुनाने के यह एरिक के पास अब एक शांदार खिसा है। जंगल में खतरे से उसका पहला सामना, लेकिन मचली खाते समय उसकी उत्तेजना संतुष्टी में बदल जाती है।